अब हम यहाँ पे पढ़ेंगे momentum के बारे में। तो जान लेते हैं यहाँ पे momentum होता क्या है। जैसे कि यहाँ पे क्रिकेट की बॉल होती है और टेनिस की बॉल होती है, और हमें पता है जो टेनिस की बॉल होती है वो क्रिकेट की बॉल से हल्की होती है। इसका मतलब अगर हम यहाँ पे सेम स्पीड से क्रिकेट की और टेनिस की बॉल यहाँ पे फेंकें तो किसको रोकने में ज़्यादा फोर्स लगेगा? ऑब्वियसली क्रिकेट की बॉल को रोकने में ज़्यादा फोर्स लगेगा, क्योंकि यहाँ पे जो फोर्स है किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? मास के। तो ये भी हमारे एक momentum की कैटेगरी में आता है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ फोर्स जो है यहाँ पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके है? मास के। और फोर्स जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल वेलोसिटी के भी है। ऐसा क्यों हो रहा है? जैसे कि मान लो अगर यहाँ पे दो क्रिकेट की बॉल ले रखी है और एक को मैं काफ़ी स्लो फेंकूं तो उसे रोकने में यहाँ पे काफ़ी कम फोर्स लगेगा, और जिसको मैं ज़्यादा तेज़ फेंकूंगा उसको रोकने में यहाँ पे क्या होगा? ज़्यादा फोर्स लगेगा। इसका मतलब वेलोसिटी बढ़ेगी तो वहाँ पे क्या होगा? फोर्स भी बढ़ेगा। तो फोर्स यहाँ पे क्या हो रहा है? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके है? वेलोसिटी के है। इसका मतलब यहाँ पे कोई भी अगर ऑब्जेक्ट मोशन में है या कोई भी बॉडी यहाँ पे मोशन में है तो वो किस पे डिपेंड करेगी? मास एंड वेलोसिटी में। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ motion of a body, motion of a body depends, किस पे डिपेंड करेगी? मैंने अभी बताया आपको, motion of a body depends on mass and velocity. तो मास एंड वेलोसिटी दोनों पे डिपेंड करेगी, या मास पे भी डिपेंड कर सकती है या वेलोसिटी पे भी डिपेंड कर सकती है। तो यहाँ पे जो momentum का फॉर्मूला होता है वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। तो momentum का जो यहाँ पे फॉर्मूला होता है वो हमारे यहाँ पे होता है मास इंटू वेलोसिटी होता है। क्या होता है हमारा? मास इंटू वेलोसिटी। या इसको डिफाइन भी करें तो momentum of a body is defined by the product of mass and velocity. तो momentum को हम यहाँ पे पी से डिनोट करते हैं और मास को एम से एंड वेलोसिटी को वी से। तो यहाँ पे अगर कोई पी लिख दे तो इसका मतलब वो momentum की बात कर रहा है। अगर यहाँ पे बॉडी हमारी रेस्ट पे है, अगर हमारी यहाँ पे बॉडी क्या है, रेस्ट पे है, तो ऑब्वियसली उसकी वेलोसिटी यहाँ पे क्या होगी? जीरो होगी, मतलब कोई स्पीड ही नहीं है। तो वहाँ पे अगर वेलोसिटी जीरो होगी तो ऑब्वियसली वहाँ पे momentum भी हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। और momentum जो है हमारी वो यहाँ पे क्या है? वेक्टर क्वांटिटी है। और वेक्टर क्वांटिटी में हमारा मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शन भी होता है। ध्यान रखना ये वेक्टर क्वांटिटी है क्योंकि वेलोसिटी भी हमारी वेक्टर क्वांटिटी होती थी जिसमें डायरेक्शन भी होता था और वहाँ पे क्या होती थी? मैग्नीट्यूड भी होता था। और इसकी जो यहाँ पे एसआई यूनिट है वो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ। इसकी जो यहाँ पे एसआई यूनिट है वो यहाँ पे क्या होगी? किलोग्राम, जिसकी मास की किलोग्राम होती है और वेलोसिटी यहाँ पे क्या होती है? मीटर पर सेकेंड। तो इसकी एसआई यूनिट बन गई हमारी किलोग्राम मीटर पर सेकेंड। तो बॉडी का अगर हमें यहाँ पे momentum बढ़ाना है, अगर किसी बॉडी का यहाँ पे हमें momentum बढ़ाना है तो उसके लिए वहाँ पे क्या होगा? उसका मास बढ़ाना पड़ेगा।
सबसे पहले उसका क्या करना पड़ेगा, मास बढ़ाना पड़ेगा। जितना ज़्यादा यहाँ पे मास होगा उतना ज़्यादा वहाँ पे क्या होगा, momentum होगा। सेकंड पॉइंट, उसकी वेलोसिटी बढ़ानी पड़ेगी। क्या करनी पड़ेगी, उसकी वेलोसिटी। जितनी ज़्यादा वेलोसिटी होगी उतना ज़्यादा वहाँ पे क्या होगा, momentum बढ़ेगा। या दोनों चीज़ बढ़ानी पड़ेगी, मास भी बढ़ाना पड़ेगा एंड वेलोसिटी भी, ध्यान रखना है यहाँ पे, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट थे यहाँ पे momentum के बारे में। होप आपको सारे पॉइंट क्लियर हो गए होंगे। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ।